जय हिंद दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो आज जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो पढ़ने जा रहे हैं पॉलिटी की जो पहली एनसीईआरटी है, क्लास सिक्स की जो एनसीईआरटी है। सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि इसमें हम लोगों को करना क्या है। बेसिकली क्या है कि आपको ना सबसे पहले ये पता होना चाहिए what kind of information and knowledge I will get by reading the NCERTs. तो इसमें देखिए मैं पहली चीज़ में बता देता हूँ कि वाई NCERTs, ये आज हम पहली क्लास ले रहे हैं तो इसलिए वाई बताना ज़रूरी है। They are the basics. अगर आपको एनसीईआरटी नहीं पता होगी तो आप फ्रेंड ये समझ लीजिए कि आप लक्ष्मीकांत नहीं पढ़ पाएंगे। लक्ष्मीकांत समझना कोई हलवा नहीं है, ठीक है। बच्चे आते हैं, टॉपर्स आते हैं, बस बोलते रहते हैं लक्ष्मीकांत लक्ष्मीकांत लक्ष्मीकांत। हर कोई यही बोलता है कि लक्ष्मीकांत से ही सब कुछ आता है, लक्ष्मीकांत से ही आता है। भैया लक्ष्मीकांत समझ में भी तो आनी चाहिए। तो जो बेस रहता है, ये जो फ्रेंड बेस है, ये आपका एनसीईआरटी है, एंड then फिर यहाँ पे आता है लक्ष्मीकांत, ठीक है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है एनसीईआरटी। सेकंड सेकंड चीज, कुछ क्वेश्चंस लाइक आजकल देखा जा रहा है, जैसे डेमोक्रेसी की डेफिनेशन क्या है, एंड अभी लास्ट टाइम क्या पूछा गया था, लिबर्टी की डेफिनेशन। और यूपीएससी तो पता ही है आपको किसको अपना भगवान मानता है। यूपीएससी का भगवान एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी का भगवान यूपीएससी। तो दोनों की आपस में मिली भगत चल रही है। तो दोनों अपनी जो की जो मैं की जो यूपीएससी की आती है उसमें वो जो आंसर देते हैं वो किसके देते हैं, जो भी एनसीईआरटी में मेंशंस होता है। जैसे अभी लिबर्टी पे आया था last time, absence of restraints था और एक था फुली डेवलपमेंट वाला। तो उसमें यूपीएससी ने मांगा माना था आंसर को fully developed of any individual, that is the meaning of liberty. तो इसलिए एनसीईआरटी जरूरी हो जाती है। तो आज हम पहली एनसीईआरटी स्टार्ट करते हैं। लेक्चर में बने रहिए, बीच में नाश्ता पानी करना हो तो जाइए, कॉफ़ी वॉफ़ी पी के आइए, लेकिन लेक्चर को पूरा देखना है, उसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, ये आप मान के चलिए। सिलेक्शन तो मैं नहीं बोलता सिलेक्शन होगा आपका, हाँ, लेकिन इतना बताता हूँ कि नहीं पढ़ोगे तो, तो बिल्कुल ही नहीं होगा, तो इसलिए पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वो कर लो, लाइक कर लो, बड़ा बोरिंग सा लगता है, तो सीधा स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलो, जय यूपीएससी के लोग जय भगवान बोलते हैं, मैं सीधा जय यूपीएससी बोलता हूँ। यही हमारे भगवान है। चेयरमैन साहब मिल जाएं तो कहीं पाँव वाँव पढ़ लेना उनके। चलो, एक्नॉलेजमेंट किसी काम का नहीं, हालांकि ये उनके लिए बहुत काम का होता है जो बुक लिखते हैं, उनको भाई एक्नॉलेज करना होता है ना यार।
ठीक है। <clears throat> डायरेक्ट चैप्टर पे आऊँगा, आपका फालतू का टाइम नहीं लूँगा। फालतू का टाइम आप जाके चाय बिस्किट खाने में लगाना, ठीक है? हम सीधा कंटेंट पे आते हैं। तो इंडेक्स देख लेते हैं एक बार। इंडेक्स इंपॉर्टेंट होता है किसी भी चीज़ का, कि उसमें क्या है, उसको आगे हम कैसे पढ़ेंगे। तो सबसे पहली चीज़ आती है डाइवर्सिटी। अब डाइवर्सिटी क्यों ज़रूरी है बताइए फ्रेंड्स। अब इंडिया जैसी कंट्री में आपको पता है, जैसे कहावत है, दो कोस पे बोली बदले सौ कोस पे दूरी, कुछ ऐसा ही है मतलब कहावत यार। अब मेरे को कहावतों का इतना याद नहीं है, बट ऐसा कुछ है। हाँ याद आ गई, याद आ गई, बताता हूँ बताता हूँ। दो कोस पे बोली बदले सौ कोस पे पानी, यही है मेरे इंडिया की कहानी, ठीक है। तो डाइवर्सिटी से सिंपल भाषा में यही मीनिंग होता है। अब आपके लिए डाइवर्सिटी क्यों ज़रूरी है पढ़ना? भाई आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, आपको कहीं पे भी कैडर है आपका ये यूपी तो मिल नहीं पाएगा, या आप इतना श्योर हो कि हाँ मैं तो एक रैंक लेके आऊँगा और यूपी मिल जाएगा, ठीक है। मतलब जो भी आपका होम स्टेट रहेगा, मेरा यूपी है तो मैंने इसलिए यूपी बोला। तो इसलिए भैया आंध्र प्रदेश में भी जाके काम करना पड़ सकता है, तमिलनाडु में भी करना पड़ सकता है, और कहीं पे भी जाके काम करना पड़ सकता है, और आपको काम करना होगा। तो जब तक आपको डाइवर्सिटी नहीं पता होगा, डिफरेंट कल्चर नहीं पता होगा वहाँ का, तो भैया आप वहाँ पे जाके काम कैसे करेंगे, ये तो बताइए, है ना बाबू। चलो दूसरा फिर इसमें है आपका गवर्नमेंट। गवर्नमेंट तो पता ही है आज आपको, आज की गवर्नमेंट का क्या सीन है। Government is Modi, Modi is government. देखो भाई ऐसी बोल दिया, ऐसा नहीं है, गवर्नमेंट में पूरा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है, आगे पढ़ेंगे पूरा। गवर्नमेंट के तीन पार्ट होते हैं, आपका प्रेसिडेंट भी इसमें रहता है, कभी तुम मेरे को पिलवा दो मोदी जी से। प्रेसिडेंट होता है इसमें, दूसरा आपका प्राइम मिनिस्टर होता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है, ये मिलके जो है गवर्नमेंट एग्जीक्यूशन एग्जीक्यूटिव्स बनते हैं, ठीक है। तीसरा चीज़ इसमें क्या पढ़ेंगे हम लोग थोड़ा सा, हालांकि ये सिक्स क्लास की एनसीईआरटी है ना, तो इसमें जो है ज़्यादा ये सब दिया नहीं होगा आर्टिकल वगैरह, थोड़ा स्टोरी फॉर्म में पढ़ाते हैं ये लोग, तो आपको बस समझना है, जैसे मैं पढ़ाते जाऊँगा वैसे समझते जाइए। और बाकी जो भी आर्टिकल अगर कुछ इंपॉर्टेंट मेंशन होगा तो वो मैं मेंशन कर दूंगा, ठीक है। हाँ अब ये देखते हैं तीसरा पॉइंट, तीसरी यूनिट जो है उसमें क्या है, उसमें आपका लोकल गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन। देखो यार बिना फेस के पढ़ा रहा हूँ, फोकस तो थोड़ा लगाना होगा, ठीक है, थोड़ा योगा वोगा करके आया करो मेरी क्लास में। लोकल गवर्नमेंट में आपका क्या है, पंचायती राज। राज से राज मूवी को याद मत करने लगना, ये पंचायती राज सिस्टम, ठीक है, सॉरी इंस्टीट्यूशन था, सिस्टम तो पहले हुआ करता था इंस्पेक्टर सिस्टम वाला, है ना। तो पंचायती राज आया, उससे क्या हुआ, हमारा डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन हुआ।
तो ये सब आपको इस पहले चैप्टर में पढ़ना होगा। फिर आपका जो यूनिट फोर है उसमें आपको लाइवलीहुड पढ़ना होगा। लाइवलीहुड से मतलब क्या होता है? लाइवलीहुड से मतलब होता है कि मतलब मेरे को जीने के लिए क्या काम मिल सकता है, क्या मैं काम कर सकता हूँ, क्या मैं काम कर रहा हूँ, तो ये आपका है लाइवलीहुड। ठीक है, तो देखते हैं कि उसमें जैसे गांव में जनरली क्या रहता है, लोग खेती करते हैं, फार्मिंग करते हैं, तो वही उनका लाइवलीहुड हो जाता है। लेकिन अभी गवर्नमेंट बहुत सारी स्कीम ला रही है जिससे जैसे फूड प्रोसेसिंग में भी यूनिट डाली गई हैं, एफपीओ जिनको बोला जाता है। एंड आपको क्या है कि उनके लिए एक रोजगार मेला लगाया जाता है। फिर अभी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे तुम लोग यहाँ दिल्ली बैठ के कर रहे हो ना, ऐसे उनके लिए गवर्नमेंट ने बहुत सारे इनिशिएटिव लगाए हुए हैं कि हाँ भैया आप कोई गांव का बच्चे को भी आईएएस की तैयारी करनी है तो हमारे पास हम फ्री जो है तैयारी करा रहे हैं। ठीक है, तो ये वो वाली कहानी है, सबका साथ सबका विकास। लेकिन हमने तो मतलब अभी तक कोई बच्चा देखा नहीं है, होगा कहीं चल रहा होगा। ठीक है <clears throat> तो भाई चाय वाय बन गई हो, चाय पी लेना, क्योंकि अब हम मेन स्टार्ट करने वाले हैं। चलो भाई अब आ जाते हैं हम लोग। ओ बाबा ये क्या आ गया, ये देखो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आ गया। उसका क्या है, ये प्रियम्बल है, ये रट लो। और जो आजकल रील्स वील्स में चल रही है ना वो सब चीज़ें कि भैया रील्स की मैं फ़ोटो लगा, यार मेरे को समझ में नहीं आता वो इतना रूम सजाया हुआ जो रील्स में दिखाते हैं उनका क्या ही सीन है, है ना। चलो इसे तो आप <clears throat> देखते रहोगे, प्रियम्बल का जब चैप्टर स्टार्ट करेंगे लक्ष्मीकांत का तो बहुत अच्छे से उसको पढ़ाएंगे, ऐसा पढ़ा देंगे कि आपको जो है याद ही रहेगा। सी सेट का जब पेपर देने जाओगे ना तब तक याद रहेगा, प्रियम्बल ही याद आएगा, ऐसा पढ़ा देंगे। हालांकि ऐसा होना नहीं चाहिए। चलो चलो भाई अब आया था यूनि, यूनिट वन। देखो ये तुम्हारे चिंटू मिंटू इसमें दिखाए गए हैं। NCERT में क्या होता है ना, वो एक स्टोरी फॉर्म में, मतलब एक लड़का इधर खड़ा कर देंगे, एक इधर खड़ा कर देंगे, वो आपस में डिस्कशन करेंगे, फिर उनका टीचर आएगा, मास्टर साहब आएंगे चश्मा लगा के ऐसे, वो क्या करेंगे, उनको क्या करेंगे, कंक्लूड करेंगे बेटर वे में। ये थोड़ा NCERT की क्या है, ये जो बुक लिखी गई है वो इस तरीके से मेथडोलॉजी पे लिखी गई है। ये अच्छी चीज़ भी है, इससे समझ में आता है। ठीक है, तो ये देखो सब कार्टून वगैरह इसमें रहता है खूब, मतलब बढ़िया। खैर NCERT तो पढ़ी होगी जो सीबीएसई के लड़के हैं उन्होंने। तो पहला चैप्टर है डाइवर्सिटी, ये नेशनल एंथम है। नेशनल एंथम में अब देखो एक चीज़ दो, अब मैं अब थोड़ा एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट समझने वाली चीज़ है। जब भी मैं बोलूँ ना कि इंपॉर्टेंट समझने वाली चीज़ है तो मतलब वो सही में इंपॉर्टेंट है।
चाय, रील और जो बातें हैं वो तो होती रहेंगी, लेकिन काम की बातें ज़्यादा ज़रूरी हैं सुननी, तो अटेंशन दिया करें जब भी हम बोलें इंपॉर्टेंट है। तो देखो जो नेशनल एंथम है ये हमारे लिए ऐसा पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, but as a moral point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है। कि बीच में आपने देखा हो जो सिनेमा घर में थे कुछ लोग खड़े होते थे नहीं होते थे, फिर जो डिसेबल पीपल थे उनके राइट्स पे भी बात हुई थी कि अगर वो लोग मूवी देखने आ रहे हैं तो वो कैसे खड़े होंगे, है ना, मतलब या सीनियर सिटीजन्स हैं, तो इन सब के लिए। और पेपर में क्या आता है बेसिकली नेशनल एंथम का जो मतलब कोड ऑफ कंडक्ट होता है एक बेसिकली, उसको वायलेट कर दोगे तुम तो प्रॉब्लम में फंस सकते हो। देखा होगा आपने बहुत सारी फ़ोटो जो है हमारे जो नेशनल फ्लैग की भी वायरल होती हैं, आपने देखा होगा कि लोग उस पर समोसा रख के खा रहे हैं, कोई कुछ खा रहे हैं। भाई कह नहीं सकते बंदे के पास नहीं है पेपर, है ना, बट लेकिन ये नहीं है तो जो लेकिन नेशनल एंथम मतलब इट्स अ प्राइड, तो ये तो मतलब नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये नेशनल एंथम है तो आपको ये पता होना चाहिए नेशनल एंथम किसने लिखा, फिर ये मतलब कौन से उससे लिया गया है पर्टिकुलर हिस्टोरिकल बुक से, ठीक है। तो अब हम आ जाते हैं चैप्टर वन पे, ठीक है। तो मैं इसमें मतलब जो मैं अभी पढ़ता जा रहा हूँ और जो मेरे को इम्पोर्टेंट लगेगा वो मैं इसमें आपको बता दूंगा। तो पहला देखते हैं, इसमें बोला है कि अंडरस्टैंड द डाइवर्सिटी। अब भाई डाइवर्स सबसे पहले जो भी पढ़ने का एक लॉजिक रहता है वो सिंपल सा रहता है कि हम जो चीज़ पढ़ रहे हैं क्यों पढ़ रहे हैं, मतलब why we are reading diversity, समझ रहे हो। उसका मैंने आपको आंसर स्टार्टिंग में दे दिया कि आप जो है आईएएस कहीं पे भी बन सकते हैं, तो वहाँ पे जाएंगे तो आपको पता होना चाहिए डाइवर्सिटी क्या है, ठीक है। स्टॉक का नोटिफिकेशन क्यों आ रहा है भाई। अब आ जाता है फिर आपकी बात जो पेपर का दूसरा, अब पेपर की डायमेंशन से देखते हैं डाइवर्सिटी को क्यों इंपॉर्टेंट है। डाइवर्सिटी जो आपका क्या है कि इंडिया की जो इंडिया क्या है कि एक मल्टी डाइवर्स कंट्री है। यहाँ पे डाइवर्सिटी जो है ना किसमें है, बहुत सारी चीज़ों में है, मतलब लैंग्वेज में डाइवर्सिटी है, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो कल्चर है वो अलग अलग फेस्टिवल्स में डाइवर्सिटी है, फूड हैबिट्स में डाइवर्सिटी है, ठीक है। और किसमें क्या मतलब हमारे इकोनॉमिक्स में डाइवर, नेचर ऑफ इकोनॉमी किस स्टेट का कैसा है उसमें डाइवर्सिटी है। तो मतलब बहुत तरीके की डाइवर्सिटी है, मतलब आप नाम लो इंडिया में और आपको जो है उस पर कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा, ठीक है। और वो हर तरीके से आपने देखा होगा, वो भी आपको हर तरीके से मिल जाएगा कि हाँ ये चीज़ यहाँ पे इस तरीके से हो रही है, ये चीज़ यहाँ पे इस तरीके से हो रही है। जैसे हमारा कल्टीवेशन ही होता है, जब जैसे हमारा हम नॉर्थ में बनता है मकर संक्रांति, तो उसी टाइम में साउथ में बिहू बनता है, ठीक है। और मतलब क्या नाम है, ओ सॉरी साउथ में बिहू बोल रहा हूँ यार, गलत बोल दिया, थोड़ा दिमाग आउट ऑफ फ्रेम हो गया, ठीक है, हो जाता है कभी कभी भैया। यूपीएससी की तैयारी है, एक साथ ही तो एक जगह रहता तो थोड़ी काम चलेगा, हर जगह रखना पड़ता है ना भैया। आज मिनिस्टर भी आ रहा है उधर, आपको जो आपके जब स्टार्टिंग में जाओगे तो सीनियर डीएम को भी रिपोर्ट करनी है, हो जाता है, चलो कोई नहीं। हाँ तो अब हम आ जाते हैं इस पे। तो मैं क्या बता रहा था, लो मैं भूल गया।
कोई नहीं, याद आ गया मेरे को, देखो। हाँ तो ये था कि जो डाइवर्सिटी है मतलब जैसे उसी टाइम में मैं बता रहा था कि जो बिहू होता है आपका वो कहाँ होता है, आसाम में होता है, ठीक है। फिर आपका जो साउथ में क्या होता है, पोंगल होता है जैसे, तो ये सब चीज़ें होती है। और यहाँ पे क्या होता है, मकर संक्रांति होती है। तो इस तरीके से जो फेस्टिवल का नेचर है वो भी चेंज है, तो आपको ही पता होना चाहिए किसमें कैसा फेस्टिवल है। अब फिर क्या रहता है कि जैसे जो हमारे यहाँ मतलब अगर डाइवर्सिटी देखी जाए तो उसको हम लोग कैसे टैकल करते हैं, तो उसके लिए जैसे हमारा जो डीपीएसपी है, डीपीएसपी आप आगे पढ़ेंगे, इसका होता है डायरेक्टिव प्रिंसिपल, है ना। डायरेक्टिव प्रिंसिपल हैं जो स्टेट को फॉलो करने चाहिए, ठीक है। आगे पढ़ेंगे अच्छे से, अभी बस मैंने खाली सिंपल बता दिया, वो हमारा ये होता है। चलो आ जाते हैं अब डाइवर्सिटी पे, ठीक है। बता दें क्यों इंपॉर्टेंट है। चलो जैसे मैंने बताया कि अब ये लिख रहा है यहाँ पे थ्री चिल्ड्रन अराउंड, अब जो जो इंपॉर्टेंट है मैं अब उसी को एक्सप्लेन करूंगा, बाकी चीज़ें एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ठीक है। चलो अब मैं चलता जाता हूँ, और आप इसी को ना मतलब इसी तरीके से पढ़ो और अपनी एनसीईआरटी में भी मार्क करते चलो कि जो इंपॉर्टेंट है वो इंपॉर्टेंट है ही। मैंने भाई यूपीएससी का इंटरव्यू दिया है, मैं तुमको लगे रहूँगा कि ऐसे ही बोल रहा हूँ, बट लेकिन दिया है, ठीक है। तो इसलिए जो मैं मार्क करूँगा ना वो थोड़ा सा तो मार्क रहेगा यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से, और भी बाकी बहुत सारे एग्ज़ाम जो है मैंने क्वालिफाइड करे हुए हैं, ठीक है। तो इसलिए मेरी क्रेडिबिलिटी पे डाउट मत करना कभी। चलो स्टार्ट करते हैं। जो मार्क करूंगा ना, अब सीरियस पॉइंट बता रहा हूँ, जो मार्क करूंगा उसको आप लोग मार्क करते हुए जाना, ठीक है। चाय खत्म हो गई होगी, दूसरी चाय बना लो। सुट्टे उट्टे वाले भी लोग हैं क्या यहाँ, सिगरेट विगरेट पीने वाले भाई जो पढ़ रहे हैं? हाँ देखो एक बोला भैया सिगरेट विगरेट छोड़ दो, पढ़ाई करो। चलो स्टार्ट करते हैं, आ जाओ। हम्म। थ्री चिल्ड्रन अराउंड। अब मैं देखो जो इंपॉर्टेंट नहीं है ना उसको जल्दी जल्दी पढ़ता जाऊंगा, तो जिससे आपका टाइम वेस्ट ना हो। चलो around the on the figure, use the empty box to draw figure, uh, this is because all of us. हम्म, कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो मैंने बोला ना एक टीचर रहता है इसमें, एक टीचर आता है। अब ये देखो इसमें क्वेश्चन पूछा, how many like reading the same book, कुछ इंपॉर्टेंट नहीं पेपर के लिए। डिफरेंट लैंग्वेज कितना आ, कौन बोलता है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो हमारा जो है बेसिकली हमारा जो एक शेड्यूल है उसमें हमारा शेड्यूल एट में बाईस ऐसी लैंग्वेज हैं जो इंडिया में बोली जाती हैं और उनको रिकॉग्नाइज करा गया है। तो डिफरेंट लैंग्वेज को यहाँ पे भी रिकॉग्नाइज करा गया है, ठीक है। तो ये मैंने जो, जो इंपॉर्टेंट थोड़ा बहुत रहता है उसके कंटेक्स्ट में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होगी तो वो मैं आपको बताता हुआ चलूँगा। तो don't worry, be with me. NCERT बिल्कुल ऐसा ही पढ़ देंगे और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, थाउजेंड क्वेश्चन एनसीईआरटी के वो लगाएंगे। तो एनसीईआरटी का तो ऐसा हो जाएगा कि एकदम कोई दिक्कत ही नहीं है ना, सबको फेल कर देंगे इस बार। चलो अब इधर आ जाते हैं। मेकिंग फ्रेंड व्रेंड हमें कुछ ज़रूरत नहीं है, फ्रेंड बनाना भाई दिक्कत है आज के टाइम में, और गर्लफ्रेंड तो बना ही मत लेना पढ़ते हुए, ठीक है।
चलो ठीक है, यहाँ इसमें कुछ नहीं है, आ जाओ, इस वाले पेज में कुछ नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं। The next day he was then again smiling आप हाँ आप देखो एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे इस वाले पेज पे है, कम्युनल, कम्युनल, सॉरी यार क्या हो रहा है ये, <coughs> सॉरी भाई खराब हो गई थी, कम्युनल राइट्स, ठीक है। तो कम्युनल राइट्स क्यों होते हैं, हम क्या करते हैं, देखो एक जनरल परसेप्शन क्या रहता है ना, हम दूसरे की जगह पे अपने को रख के नहीं देखते हैं, और हम लोग क्या करते हैं, जैसे पॉलिटिक्स होती है, पॉलिटिक्स का तो मतलब है सिंपल पावर में आना, तो जैसे एक पॉलिटिक्स होती है डिवाइड एंड रूल की, तो जो जनरल पॉलिटिक्स होती है आपने भी देखा होगा, वो लोग डिवाइड करते हैं, वोटिंग का पोलराइजेशन करते हैं, ठीक है। तो इन्हीं सब चीज़ों की रीजन की वजह से क्या होता है, एक बबल बनता जाता है, प्रेशर क्रिएट होता जाता है एक सोसाइटी में और इधर एक सोसाइटी में, तो ये दोनों फिर आपस में क्या करते हैं, इनके बीच में एक फाइट सा ये क्रिएट कर देता है माहौल की, इससे फाइट हो जाती है, और उसी को क्या कहते हैं, कम्युनल राइट्स हो जाता है। जैसे आपने अभी रिसेंटली कोई सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स देखे होंगे एक पर्टिकुलर बिल्डिंग को लेके, बिल्डिंग आप समझ ही रहे होगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट थोड़ा था, बाकी <clears throat> और कुछ नहीं है इस वाले पेज में। अब आते हैं नेक्स्ट पेज पे। चलो भाई ख़त्म भी करनी है एनसीईआरटी, और जो पेपर की इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो भी अपन को ध्यान रखनी है। फिर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है इनइक्वालिटी। इनइक्वालिटी क्या है कि इनइक्वालिटी बहुत चीज़ों की रहती है, बहुत चीज़ों में हो सकती है इनइक्वालिटी। आगे इसको इलेबोरेटली और एनसीईआरटी में डेफिनेशंस हैं, बट थोड़ा थोड़ा मैं यहाँ पे फिर भी इलेबोरेट करता रहूँगा। लो इतने बोला इतने वो चला गया। टेक्नोलॉजी का भी थोड़ा सा सीन अलग ही है। हाँ देखो इनइक्वालिटी में बेसिकली क्या रहता है, सपोज मेरे पास दस रुपये हैं और आपके पास दो रुपये हैं, तो ये एक टाइप की इकोनॉमिकल इनइक्वालिटी है, ठीक है। दूसरा इनइक्वालिटी क्या हो गया, इनइक्वालिटी अपॉर्चुनिटीज़। अपॉर्चुनिटीज़ की इनइक्वालिटी कैसे होगी भाई, अपॉर्चुनिटी की इनइक्वालिटीज बताओ कैसे होगी, कमेंट करो। हाँ बहुत अच्छे। अपॉर्चुनिटी की इनइक्वालिटीज ऐसी रहेगी कि मतलब मैं, मेरे को जो एक पर्टिकुलर सपोज आंध्र प्रदेश में मेरे को एग्जाम ही नहीं देने दिया जा रहा है, मैं आंध्रा पीसीएस भर ही नहीं सकता, आंध्रा से मेरे को बहुत प्यार है, जाना चाहता हूँ मैं उधर, है ना, जबकि मैं नॉर्थ का बंदा हूँ, तो आंध्रा पीसीएस नहीं दिया जाना, ये क्या है कि इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं है, तो ये अपॉर्चुनिटी की इनइक्वालिटी हो गई। फिर जैसे कास्ट सिस्टम है, लोगों को कास्ट के बेसिस पे क्या करा जाता है, डिस्क्रिमिनेट करा जाता है, ये कास्ट की इनइक्वालिटी हो गई। आपने देखा होगा बहुत सी जगहों पे आज भी कास्ट सिस्टम चलता है कि उनको नीचे नीचे बिठाया जाता है कुछ लोगों को, हालाँकि धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है क्योंकि अब जो सब लड़के लोग आ रहे हैं वो सब रील्स वाले लोग आ रहे हैं, और रील्स वाले लोग कुछ नहीं हो, रील्स बनाते हैं, उनकी बेचारों की बेइज्जती तो होती है, लेकिन बेचारे दिल के बड़े साफ़ हैं वो लोग, है ना। तो उनको मैं भी थोड़ा दिल से करता हूँ, वो सब इनइक्वालिटी वगैरह में विश्वास ज़्यादा नहीं करते हैं, ठीक है, दे डोंट लाइक इनइक्वालिटी, इसलिए मैंने काट दिया, ठीक है। बाकी तो खैर बकवास ही करते रहते हैं वो।
चलो आगे आते हैं। What does diversity add to your lives? आ, कुछ नहीं है। हम्म, अब ये इसमें आ जाते हैं डाइवर्सिटी ऑफ इंडिया पे। देखो एनसीईआरटी में क्या है ना, एनसीईआरटी समझना इंपॉर्टेंट है, और बाकी जो हम लोग थाउजेंड क्वेश्चन एनसीईआरटी के लगाएंगे वो आपके ऐसे रहेंगे जो आपको प्रीलिम्स में हेल्प करते होंगे, ठीक है। मेंस में तो एनसीईआरटी एज सच यूजफुल है नहीं, क्योंकि अभी जो क्या है कि कंपटीशन, और कंपटीशन में आपको फ्रेश पॉइंट लाने होते हैं। लोग तो बोल देते हैं कि एनसीईआरटी से ही पेपर निकल जाता है, एनसीईआरटी के नोट से ही आप मेंस के आंसर लिख लोगे। अरे भैया ऐसा नहीं होता है, पेपर दोगे ना वहाँ जाके, जब हमने देखा है कैसे छः छः दिन हालत ख़राब हो जाती है, है ना। एनसीईआरटी से कुछ नहीं होता, लिखा नहीं जाता वहाँ पे, ठीक है, बहुत दिक्कत आ जाती है। और इंटरव्यू में जब बैठोगे ना वहाँ पे जाके राउंड टेबल पे, तो समझ में आ जाएगा क्या हालत हो जाती है। तो इसलिए एनसीईआरटी इंटरव्यू के लिए तो मैं कह सकता हूँ कि एक ठीक है, क्योंकि वो बेसिक प्रॉब्लम को डील करती हैं, बट लेकिन मेंस के लिए आई डोंट थिंक कि एवरी NCERT is important. और प्रीलिम्स के लिए क्या है कि आपको थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग है, इसलिए हम लोग एनसीईआरटी पढ़ते हैं। दैट इज़ द पॉइंट। चलो आते हैं अपने काम पे। Diversity in India. India is a country of many diversities. We speak different languages, have various type of food, celebrate different festivals, practices, different religions. But actually, if you think about it, we do many things that are similar except we do them in different ways. Yeah, that is the point. कि हम लोग, मैंने बोला ना, जैसे मैंने स्टार्टिंग में मकर संक्रांति वाला बताया कि वो हार्वेस्टिंग फेस्टिवल होता है, लेकिन उसका अलग-अलग जगह अलग-अलग नाम है, अलग-अलग तरीके से बनाते हैं। चलो आ जाओ, आगे आ जाओ, और, अ, कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है। तो देखो मेंस का बस इसमें एक पॉइंट यहाँ पे ये निकलता है कि मतलब अगर डाइवर्सिटी के बारे में बात करी जाए, अरे भाई ये कट्टम पिट्टा क्यों हो रही है। हालांकि मेंस, मेंस का नहीं, मेंस के जो नोट्स दूंगा ना उसमें आ जाएगा, कोई ऐसा सच नहीं। वो जो लास्ट में पीछे बताया था ना किस किस टाइप की डाइवर्सिटीज़ हैं, वही एक थोड़ा बहुत मेंस का पॉइंट्स था, बाकी तो और कुछ नहीं है। चलो अभी देखते हैं इस वाले पेज में। मैं देखो आप इसको ना मजाक मत लो, मैं ये बोल रहा हूँ कि मैं जो इंपॉर्टेंट है वही पढ़ाता जा रहा हूँ, ठीक है। और लेक्चर स्किप करके जाने की तो हिम्मत मत करना, ठीक है, पकड़ के वापस बिठा, बिठा दूंगा। कैमरे लगवाए हैं भाई, आजकल टेक्नोलॉजी बहुत आगे है, ठीक है। चलो, often they went in search for new land, new settle. अरे वही है, मतलब कि डाइवर्सिटी कैसे डेवलप हुई है, यहाँ पे थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट बता देता हूँ मैं। जैसे अगर मैं बात करूँ थोड़ा मतलब वर्ड की, है ना, थोड़ा एक वर्ड में बना रहा हूँ। तो देखो इसमें क्या है कि बेसिकली क्या है कि जैसे लोगों का यहाँ से मूवमेंट हुआ, वो इधर मूव करे, कुछ लोग इधर मूव कर गए, कुछ लोग इधर मूव कर गए, कुछ इधर मूव कर गए, उधर कुछ है ही नहीं, अंटार्कटिका है, ठीक है। तो इस तरह इससे क्या हुआ, इससे भी थोड़ा डाइवर्सिटी जो क्या हुई बेसिकली चेंज हुई है, है ना, मतलब डाइवर्सिटी डिफरेंट डिफरेंट कल्चर जो है बने हैं, बस यही था इसमें और कुछ नहीं था। फिर इसमें ये बताया गया है कि यहाँ पे इस वाले पेज पे कि जो बेसिकली हाँ इस वाले पेज पे ये बताया गया है कि मतलब हम लोग काम भी अलग-अलग करते हैं, वो भी एक प्रकार की डाइवर्सिटी है, ठीक है। लद्दाख जैसे बताया कि डेजर्ट्स एरिया है, एंड आपको उसी टाइम में अगर उसी लैटिट्यूड पर, जिस लैटिट्यूड पर मतलब लद्दाख है उसी लैटिट्यूड पर थोड़ा इधर आ जाओगे, सॉरी लद्दाख बोल रहा हूँ, सिक्किम है, और उसी लैटिट्यूड पर अगर यहाँ पे आ जाओगे राजस्थान, तो ये एक जोग्राफिकल वो भी है, क्योंकि जोग्रा वहाँ पे टेम्परेचर कम रहता है, जबकि लैटिट्यूड सेम है, और यहाँ पे वहाँ पे टेम्परेचर सपोज चार रहता है और यहाँ पे टेम्परेचर सोलह रहता है एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे, तो ये जोग्राफिकल डाइवर्सिटी है ना। अच्छा इसमें देख लेते हैं लद्दाख में कुछ अगर बोला, क्योंकि हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से है तो एक बार देख लेते हैं। ईस्टर्न पार्ट ऑफ जम्मू कश्मीर, ये देखो इस बार ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ईस्टर्न पार्ट है जम्मू कश्मीर का, ठीक है। एग्रीकल्चर यहाँ पे होती नहीं है। अगर आपको प्रीलिम्स में कोई क्वेश्चन पूछ दिया, देखो अब इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, ध्यान देना। प्रीलिम्स में जैसे कोई क्वेश्चन पूछ दिया कि लद्दाख जो है बहुत फ्लरिश्ड है फॉर एग्रीकल्चर के लिए, भाई वो तो नहीं हो सकता क्योंकि एनसीईआरटी में लिखा है वहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशन जो है वो क्या है, बैड हैं, बहुत ज़्यादा बैड हैं भाई, वहाँ नहीं हो सकता। वहाँ पे लोग मतलब जनरली वैसा मीट वगैरह थोड़ा चलता है। There are very few trees, tree वहाँ पे बहुत कम है, ठीक है। तो ड्रिंकिंग वाटर क्या मेल्टिंग स्नो पे लोग डिपेंड कर रहते हैं ड्रिंक के वाटर पे, ठीक है। शीप एंड गॉड्स का वहाँ प्रेवलेंट है, मतलब एज अ ट्रांसपोर्टेशन मोड यहाँ वहाँ पे यैक्स का यूज़ करा जाता है, याक का। और क्या है वहाँ पे जो शीप रहती है उसकी क्या है कि उसके वो लोग क्लॉथ्स वगैरह बनाते हैं, मतलब इसके वूल के, ठीक है। तो इसीलिए वहीं से आते हैं। आपने भी देखा होगा हमारे आसपास जो बेसिकली जो तिब्बत में वो लगते हैं, बेसिकली तिब्बत मार्केट लगती हैं जो कि वुलन क्लॉथ्स को लेके आती हैं अपने वहाँ से, ठीक है। तो ये होते हैं। People eat milk meat, yes देखो जो मैंने बोला वो आ गया। अरे भाई मैंने पढ़ रखी है सब। Me eat milk cheese butter, each family on some goats. एक गॉट आजकल बहुत चल रहा है, जैसे विराट कोहली को गॉट बोला जाता है, इसका मतलब पता है क्या होता है, ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम। हाँ ये भी गॉट हो गया, एक ही हो गया, याक हो गया, ठीक है, और तो यहाँ कुछ नहीं है। चलो इस वाले पेज पर और कुछ नहीं, अब आ जाते हैं इस वाले पेज पे। अब देखो लद्दाख वगैरह हमको इसलिए पढ़ना और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये सब जो रीजन है ना, ये बेसिकली कहाँ पे हैं, ये यहाँ पे बुद्धिस्ट रिलीजन को फॉलो करते हैं। और बुद्धिज्म आपको पता ही यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक है, है ना, हर बार क्वेश्चन पूछता है और हर बार केवल दस परसेंट लोगों का सही होता है वो क्वेश्चन और नब्बे परसेंट लोग गलत करके आते हैं। बट लेकिन जो बच्चे को पता है कि लद्दाख में बुद्धिज़्म होता है, तो हमको जब लद्दाख पढ़ रहे हैं तो हमको थोड़ा पढ़ना है, क्या पता बुद्धिज़्म का कोई पॉइंट वहाँ पे हो, तो भैया ये ध्यान देने वाली चीज़ है। चलो देखते हैं। तो Buddhism reach the Tibet via Ladakh, Ladakh is also called the little Tibet. अब देखो ये पॉइंट पूछ सकता है वो किस मतलब जो किस रीजन को जो लिटिल तिब्बत बोला जाता है, तो लद्दाख को बोला जाता है। ठीक है, यहाँ पे इस्लाम भी आ चुका है। Ladakh has very rich oral tradition of songs and poems. तो अगर जैसे कुछ एक ट्रेडिशन आ रहा है कि Ladakh is not known for the cultural heritage, तो नहीं है, ऐसा नहीं है। वहाँ पे लद्दाख में क्या है कि ओरल ट्रेडिशन है सॉन्ग्स एंड पोएम्स का। यहाँ पे Kesar Saga, local versions of the Tibetan national epic the Kesar Saga are performed and sung by both Muslim Hindu. तो अगर कहीं पे जैसे एक यूपीएससी का एक मैच द फॉलोइंग वाला आता है तो उसमें यहाँ पे केसर आ, मेरे को केसर धागा याद आ गया, केसर सागा है, केसर सागा, और यहाँ पे कुछ दे देगा यूपी दे दिया सपोज, तो यूपी में केसर सागा हो, होगा नहीं क्योंकि आपने NCERT में पढ़ लिया है वो लद्दाख में। ठीक है, तो ये पॉइंट थोड़ा यहाँ पे अंडरलाइन करने वाला है। कहाँ गया? तो जो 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 मैं बोल रहा हूँ ना अंडरलाइन जो मैं कर रहा हूँ, केवल आप उसी को अंडरलाइन करना, बाकी को मत करना। बाकी तो हम कहानी फॉर्म में पढ़ ही रहे हैं, एक गाना भी है कहानी, सब कहानियाँ हैं, किसी को नहीं पता कौन सी कहानी क्या है। फिर आ जाते हैं आप केरला की बात हुई है थोड़ा सा, तो देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट एग्जाम के परस्पेक्टिव होगा। केरला को जो बोला जाता है कि गॉड्स ऑन कंट्री, तो जो केरला के लोग हैं वो अपने आप को भगवान का रिप्रेजेंटेटिव समझते हैं। ठीक है, काम भी खैर केरला ऐसे करता है कि वो समझने भी चाहिए। वहाँ के जितनी भी इंडाइसिस होती हैं आप देख लें कि सारी एकदम नंबर वन रहती हैं, हेल्थ हो, डेवलपमेंट हो, लिटरेसी हो, सब बढ़िया रहती है। तो भैया गॉड ने भी कहा कि इसी में अब स्टाम्प लगाता हूँ, यही मेरी बनेगी कंट्री, है ना। ठीक है। Kerala is the state in the south west corner of India. It is surrounded by the sea on one side and hill on the other side. समझ रहे हो कि मतलब इधर समुंदर है, इधर हिल है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। सैटरडे संडे पार्टी करनी है तो इधर निकल जाओ या इधर निकल जाओ, ऐसे ही करते हैं आईटी वाले लोग। बट सैडली केरला में इतना आईटी का कल्चर नहीं है, बट लेकिन ये देख रहे हो कितना अच्छा है, वहाँ के लोकल लोगों के लिए तो मज़ा ही है ना। अब यहाँ वाले यूपी, इनको तो बस ऋषिकेश घूम के आ जाना है और इनसे ज़्यादा तो कुछ होना नहीं है।
ठीक है, चलो केरला इज़ जो मैंने बता दिया, surrounded by sea on the sea and the hill line. अब जैसे वो अगर ये क्वेश्चन कर देता है कि Kerala is a landlock state, तो ऐसा नहीं है ना, वो तो सी पे है। हालाँकि बहुत ही मतलब मैंने गंदा सा क्वेश्चन पूछ लिया। अब यहाँ पे क्या है कि जैसे बहुत सारे जो हमारे मिर्च मसाले हैं वो यहाँ पे उगते हैं, बहुत सारे एक जो ऑरा देते हैं खाने को, खासकर अगर आप बिरयानी खाते हो ना तो बिरयानी में आपने देखा होगा जो मतलब नीचे से जब बिरयानी को इधर उधर करते हैं तो जो निकल के आता है ना भाई, वो सब यहाँ पे मिलता है केरला में। पीपर, क्लोव्स, कार्डमॉम्स है ना, it is species are made in the region. ठीक है, तो जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ ना वो अंडरलाइन करते जाना, मैं बाकी चीज़ें अंडरलाइन कर ही नहीं रहा हूँ, बाकी मेरे को देखते जाओ और जो मैं विजुअल्स बना रहा हूँ उनको देखते जाओ। हैंड राइटिंग गंदी है लेकिन इसी से काम चलाना होगा फिलहाल के लिए। ठीक है, चलो और क्या है, many Arab traders also came. यहाँ पे देखो अरब ट्रेडिशन भी है, जो जो मैं मार्क कर रहा हूँ मार्क करते रहना। यहाँ पे क्रिश्चियनिटी भी है केरला में, तो केरला इटसेल्फ मतलब बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिटी है। एंड मुस्लिम, अब इब्न बतूता भी यहाँ पे आया हुआ था। ठीक है, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसे इंपॉर्टेंट नहीं है, केरला में आया या नहीं, वो दूसरे कंटेक्स्ट में इंपॉर्टेंट हो जाता है ना। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे जो रिलीजन, हालाँकि एक स्टेट स्पेसिफिक हमने नहीं पढ़ना है क्योंकि हमें केरला पीसीएस नहीं देना है भैया, समझो बात को। जो यूपीएससी का होगा वो मैं करा दूँगा। फिशिंग यहाँ पे बहुत Chinese fishing net and call चीना वाला। हाँ ये इंपॉर्टेंट है, मतलब जो फिशिंग नेट्स होते हैं ना उसको चीना वाला बोल देते हैं। कभी पेपर में क्या होता है ना कि मतलब सपोज अगर कोई वो इस टाइप का फेस्टिवल बना रहे हो, ये बात को यहाँ पे समझना ध्यान से कि सपोज अगर केरला के लोग कुछ मतलब फिशिंग से रिलेटेड फेस्टिवल बना रहे हो और वहाँ पे चीना वाला का नाम आ गया, तो आपको समझ में आ जाएगा कि अगर ऑप्शन में दिया है कुछ दे दिया, सपोज उसने मतलब सपोज कोई फेस्टिवल बन रहा है, क्योंकि हमको तो हर फेस्टिवल तो नहीं पता है लोकल का नाम, हर चीज़ पढ़ सकते हैं, लेकिन यूपीएससी ने पूछ लिया और उसमें चीना वाला ऑप्शन दे दिया और केरला उसके सामने दे दिया या चीना कुछ और आ गया, तो आपको एक हिंट तो मिल गया ना कि हाँ चीना वाला something is related to Kerala. तो आप उसको एज अ अगर लॉजिकल गैस मारोगे तो वहाँ पे आप केरला को एज अ प्रोबेबिलिटी में राइट ले सकते हो। समझ रहे हो मेरी बात? तो इसलिए इंपॉर्टेंट और हो जाती है एनसीईआरटी पढ़ना। तो चीना वाला अंडरलाइन कर लेना कि ये क्या है, फिशिंग नेट्स होते हैं। Even the utensil frying is called चीना चट्टी। ठीक है, ये भी कर लेना, मतलब यहाँ पे क्या है कि राइस का बहुत ज़्यादा कल्टीवेशन होता है क्योंकि वो सब यहाँ पे क्लाइमेटिक कंडीशन अच्छी होती है, मतलब ट्रॉपिकल रीजन है, हाई रेनफॉल है, यही सब कंडीशन चाहिए उनको। और यहाँ पे एक पर्टिकुलर टाइप की वो होती है राइस, बेसिकली राइस का प्रोसेसिंग होती है एक पर्टिकुलर टाइप की, तो वो मेरे को बताना वो क्या सिस्टम है, है ना, उसको मतलब रिकग्नाइज्ड है वो। दो सिस्टम है, एक यहाँ पे है और एक उड़ीसा में है, वो बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो ये देख लिया हमने, मतलब यहाँ पे केरला का करा, दूसरा किसका करा हमने, लद्दाख का करा। दोनों में आपको डिफरेंस जो है दिख गया होगा, है ना। चलो आते हैं अब और आगे क्या है, unity in diversity. Unity in diversity तो हमारे यहाँ पे है ही, और ये हमें किससे मिली है कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है। देखो क्या होता है ना कि जब दो लोगों की अलग अलग विचारधाराएं होती हैं, ध्यान से समझना थोड़ा कॉन्सेप्चुअल है, दो लोगों की जब अलग अलग आइडियोलॉजीज होती हैं, है ना, तो उसमें क्या होता है, लेकिन दो लोगों को रहना भी साथ है, तो एक म्यूचुअल ट्रस्ट कैसे डेवलप करा जाए, तो वो ट्रस्ट के लिए हमारे पास एक डॉक्यूमेंट है कॉन्स्टिट्यूशन, है ना। तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वही हमको ऐसे राइट्स प्रोवाइड करता है। सपोज जैसे हमारे यहाँ आर्टिकल 25 है जो मतलब मुस्लिम राइट्स को प्रोटेक्ट करता है। फिर हमारे पास जो आर्टिकल 29 है जो हमारे क्या है कि एक लैंग्वेज कल्चर को प्रिजर्व करता है। तो इस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन में डिफरेंट आर्टिकल हैं जो यूनिटी इन डाइवर्सिटी को प्रिजर्व करते हैं। यूनिटी इन डाइवर्सिटी होती क्या है कि जैसे मैंने बताया कि सबकी अपनी डिफरेंट आइडियोलॉजी है, डिफरेंट वे ऑफ लिविंग है, दैट इज़ डाइवर्सिटी। लेकिन एज एन इंडिया हमको यूनिटी एंड डाइवर्सिटी लाना है तो हमको क्या है कि सबको म्यूचुअल रिस्पेक्ट देनी होनी चाहिए। लेकिन म्यूचुअल रिस्पेक्ट के लिए क्या हो जाता है, बोलने से नहीं होगा ना, तो उसके लिए हम कॉन्स्टिट्यूशन ले आए हैं। और जो मैंने अभी बताया कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस में ऐसे आर्टिकल्स हैं जो प्रोवाइड करा देते हैं वो सब टूल्स जिससे यूनिटी एंड डाइवर्सिटी बनी रहे, ठीक है। चलो यहाँ पे और तो कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है। ब्रिटिशर्स जो आए थे उन्होंने बहुत ऐसी चीज़ें करी जिनसे डिवाइड करा और उसी कारण वो अपने जो राज को भी एक्सटेंड कर पाए। आपने देखा होगा जब 1857 की जो वो हुई थी रिवॉल्ट, उसके बाद से जो क्या है कि ब्रिटिशर्स ने क्या करा था, जो डिवाइड एंड रूल पॉलिसी को मतलब बहुत एग्रेसिवली फॉलो करा था। उन्होंने मतलब रेजिमेंट बना दी, मार्शल लीड्स का कॉन्सेप्ट लेके आ गए वो, ठीक है। तो उन्हीं सब चीज़ों का ना हो ऐसे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविज़न है। चलो आगे, चलो आगे भाई, अब तो मेरे को भी चाय की ज़रूरत लग रही है, लेकिन मैं आपके साथ हूँ तो मैं तो चाय नहीं पी सकता हूँ, मेरे को तो ये चैप्टर कंप्लीट करना है। और ये चैप्टर भाई कंप्लीट हो गया भाई, पहला चैप्टर हो गया भाई। देखो इसलिए ऐसे पढ़ा रहा हूँ मैं ऐसे कि आपको समझ में आए, ये नहीं कि मैं आके बैठा हूँ चुपचाप से बस सीधे पढ़े जा रहा हूँ। जो चीज़ें आपको समझ में आए उस तरीके से पढ़ाना है और आपको क्या है कि अंडरस्टैंडिंग देनी है।
सिलेक्शन लेना तो आपका काम है, आपको उसके लिए चौदह घंटे पढ़ना होगा, ओ आर एन की चाय की टपरी पे थोड़ा टाइम कम बिताना होगा, दोस्ती यारी कम करनी होगी, जिम में ज़्यादा जाना होगा जिससे दिमाग बॉडी तंदुरुस्त रहे, ब्लड सेल में ब्लड बहे, ठीक है, और दिमाग में शांति रहे, उसके लिए योगा करना होगा। मैं तो यहाँ पे समझा ही सकता हूँ जो मैं कर रहा हूँ, ठीक है। चलो अब ये एक बुक है discovery of India Jawaharlal Nehru. देखो झूठ नहीं बोलूँगा और थोड़ा सच बताऊंगा कि जब तीन चार अटैम्प्ट हो जाएंगे तो फिर आप स्टेट पीसीएस भी दोगे अगर नहीं निकला। मैं तो यही बोलूँगा आप अच्छे से मेहनत करो, लेकिन एक जो टेक्निकल फैक्ट है वो ये कि सबका सिलेक्शन नहीं हो सकता यूपीएससी में। तो ये सब क्वेश्चन वहाँ पे पूछेंगे कि जवाहरलाल नेहरू ने कौन सी बुक लिखी। तो आप जब NCERT पढ़ रहे हैं तो जो स्टेट के क्वेश्चंस रहते हैं वो ऐसे ही रहते हैं, वो NCERT से ही उठाते हैं, ठीक है। तो उन्होंने लिखी थी डिस्कवरी ऑफ इंडिया, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ये फैक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है कि उन्होंने ये बोल दिया Indian unity is not something impose from the outside but rather it was something deeper within its fold, that is not important. आप जब आगे जाएंगे, क्योंकि ये सब तो बस थोड़ा एक्सप्लेनेशन के लिए है, मतलब व्यू है आइडियलिस्टिक। और आपको पता है जब आप सर्विस में जाओगे तो आइडियल्स जो हैं वो कैसे टूटते हैं, आपको वहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्लियर, क्लियर करना होगा, ठीक है। It was Nehru who coined the phrase unity in diversity to describe the, अब ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है भाई, हु कॉइन्ड द, हालांकि ये भी स्टेट पीसीएस का क्वेश्चन है, मतलब यूपीएससी तो नहीं पूछेगा, बट लेकिन आप हमारे लीडर का विजन अगर आप कभी जी एस फोर में लिखोगे, क्योंकि उसमें एक पॉइंट आता है ना कि मतलब, अ, लीडरशिप या मोरल लीडर्स जो रहते हैं, वहाँ पे आप ये पॉइंट डाल सकते हो कि we can say that the vision of the Nehru that unity in diversity has to be prevailed. ऐसा लार्ज विजन था उनका, जिसकी वजह से आज even after the 75 years we are a united country, जिसको काफ़ी लोगों ने बोल दिया था कि इंडिया का रूल केवल 10 साल तक है, इससे ज़्यादा नहीं चल सकता भाइयों, ठीक है। तो इसी के साथ हम लोग आज चैप्टर 1 जो है वो रैप अप करते हैं। चैप्टर 2 अभी पढ़ेंगे थोड़ी देर बाद, कल पढ़ लेंगे, पढ़ते रहेंगे, लड़ते रहेंगे और एग्ज़ाम को क्लियर करके ही रहेंगे, ठीक है। एक शेर के साथ ख़त्म करूँगा, खाली बैठे से कुछ नहीं होता, एक पत्थर तमीज से फेंको यारो। कुछ ऐसे एक शेर था। देखो शेर में मैं गंदा हूँ तो मैंने गलत भी बोल दिया, और गलत जान के बोला है ताकि आप लोग कमेंट में लिखो सही शेर क्या था, क्योंकि जो सही शेर लिखेगा वो बंदे की डायरेक्शन सही है, ठीक है। चलो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और ऐसे ही मज़े से पढ़ेंगे, मतलब कोई लोड लेके नहीं पढ़ते हैं, बहुत टाइम है, अपन सब कम ख़त्म करेंगे, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं पहले बता देता हूँ, वो मैं अंडरलाइन कर देता हूँ, ठीक है। और दूसरा क्या कर देता हूँ, मैं बोल देता हूँ कि ये इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे ध्यान दो, चलो थैंक यू चैनल को सब्सक्राइब करो, जो करना है करो, पढ़ते रहो बस, ज़्यादा चीज़ों पे ध्यान मत दो focus on your goal thank you.